इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मचीन याने की EVM को लेकर उठ रहे हैं विवाद पर केंद्रिय निर्वाचन आयोग याने की इलेक्शन कमिशन ओप इंडिया ने दर्विवार को साफ शब्दों में कह दिया कि EVM को लेकर अफ़ा पहलाई जा रही है दरसल स्पेस एक्स के सीईओ एलन मस्क ने EVM के इस्तमाल पर सवाल उठाते हुए इसे बंद करने की सलह देड़ा अलाकि ये मामला भारत को लिकर नहीं था लेकिन उनके इस बयान के बाद कॉंग्रेस ने भी EVM पर फिर से निशाना साथ है पार्टी के सांसर्द राहूल गांधी ने कहा कि EVM एक ब्लैक बॉक्स है जिसकी जांच करने की किसी को इजासत नहीं है उन्होंने कहा कि भारत की चुनावी प्रक्रिया में पार दर्शिता को लेकर गंभीर चिंताएं जताई चारे राहूल गांधी ने तरसल सोशल मीडिया साइट एक्स पर पोस्ट किया है और लिखा है कि जब संस्थानों में जवाब देही ही नहीं होती तो लोकतंतर दिखावा बनकर रह जाता है और धांधली की आशों का पड़ जाता है इस पोस्ट के साथ राहूल गांधी ने एक खबर साजा की जिसमें दावा किया गया कि मुंबाई के उत्तर पश्चिम लोकसभाद सीट से 48 वोट से जीत दर्ज करने वाले शिब सेना के उमीदवार कि एक रिष्टिदार के पास एक ऐसा फोन है जिससे EBA में छेड़चार स उसमें लिखा है कि 2024 के लोकसभाद चुनाओं में मात्र 48 वोटों से मुंबाई उत्तर पश्चिम सीट जीतने वाले शिव सेना सिंदेगुट के सांसत रविंद्र वाइकर के रिष्टिदार के फोन में EVM मशीन फुलने की ट्रिक है उनके रिष्टिदार मंगेश पांडिलकर पर आरोप है कि उन्होंने अपने मुबाईल फोन से OTP जिनरेट कर EVM मशीन को अनलॉक करने की कोशिश की थी वनराय पुलिस ने उन्हें CRPC की धारा 41-A के तहत नोटिस भी दे जा है कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष ने एक्स पर एलन मस्क की उस पोस्ट को साज़ा किया जिसमें मस्क ने EVM को हचाने की बात कही थी मस्क ने अपने पोस्ट में कहा कि हमें EVM को खत्म कर देना चाहिए मनुशियों या फिर आर्टिफिशल इंटेलिजिंस जैसे की AI के द्वारा हैक किये जाने का जोखिम हालां की छोटा है लेकिन फिर भी बहुत जाता है दूसरी तरफ राहूल गांदी जिस मुंबई सीट का जिक्र कर रहे है उसके बारे में मुंबई उपनेगर जिला कलेक्टर वंदना सूर्य बंशी ने EVM पर जारी बिबादू को लेकर एक प्रस कॉन प्रिंस की और कहा कि EVM पर गलत ख़बर पहलाई चाह रही है और सारे के सारे आरोप बेबुनिया उन्होंने काई कि EVM में अन्लॉकिंग के लिए कोई OTP नहीं आता जो खबर चल रही है वो पूरी तरह से वलत और धंप एवियम किसी मशीन से चुड़ा हुआ होता हम नहीं मामला लगातार पड़ता जा रहा है और उस पर प्रतिक्रिया इपी आ इवियम के मामले में राउल गांदी के ट्वीट पर स्पष्टी करण देती हुए कहा गया कि जो खबर चल रही है वो वलत है इवियम के लिए किसी OTP की ज़रूरत नहीं बलकि रिजल्ट बटन प्रस करके काम पोचाता है चुनावायोग की तरफ से भी कहा गया चुनावाय और एक व्यापक आम बयान बताया और कहा कि इसमें कोई सच है नहीं उन्होंने काया कि Tesla के CEO एलन मस्क को भारत आना चाहिए और कुछ सीख ले ले लीगी जाहिए उन्होंने मस्क के बयान को खारिच किया और कहा कि भारती ये EVM कस्टम डिजाइन किये गए है तो रक्षित ह किसी भी नेटवर्क या मीडिया से वो अलग हैं इसकी कोई कनेक्टिविटी होती नहीं कोई ब्लूटूट से नहीं चोड़ता वाइफाई नहीं होता इंटरनेट होता नहीं और कोई रास्ता नहीं फैक्टरी प्रोग्राम कंट्रोलर जोने दोबारा प्रोग्राम नहीं किया जा सकता उन्होंने ये भी काचंदरी शेखरने के इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीनों को खीक उसी तरह से डिजाइन और बनाया जा सकता है जैसे कि भारत ने किया है और उन्होंने सीख थी कि एलन मस्क को एक ट्यूटोरियल दिखाने में हमें खुशी होगी विपक्षी दल बता दें कि फिस्वे कुछ समय से इवियम पर चिंता जटाते रही है और उसने शीष अदालत में याचिका दायर का वोटर, वेरियेबल, पेपर, ऑडिट, प्रेल याने कि वी वी पैट इनकी पर्चियों का शत्प्रतिशत्म विलान करने की अपील कोर्ट में की थी, सुप्रीम कोर्ट में लेकिन अदालत में इस ये श्पिकार नहीं किया दूसरी तरफ इसी मामले को लेकर 36 गड़ के मक्ष बंग विश्ण देवसाय ने भी प्रतिक लिया उन्होंने कहा कि जब कॉंग्रेस जीत जाती है तब इवियम में कोई गलबड़ी नहीं होती लेकिन जैसे ही कॉंग्रेस से नहीं हार जाती है वो सारा ठीकरा अपनी हार का ठीकरा इवियम पर खुड़ने लंगते अब उनकी बातों में कोई दम नहीं रह गया अब बहुत बार से लोग ईवियम और सबकी बात उठाते रहे हैं जब जीते हैं तो इनके लिए वियम ठीक हो जाता है हार जाते हूं तो हार का ठीक रहा इवियम पर खुड़ते है कुल मिलाकर इवियम को लेकर अब एक बार फिर से मामला गर्मा गया है एक तरफ इस मामले को लेकर एलल मस्क के ट्वीट को लेकर राउल गांधी ने इस सहरे राजिन्टी खड़ी करने के कोशिश की है तो दूसरी तरफ एलेक्शन कमिशन की साथ ही बीजेपी की तरफ से भी मोचा संभाल लिया गया है औ इसमें कोई भी कड़बड़ी नहीं जासे है